वो है FedEx. नाम तो सुना ही होगा, नहीं तो वरुण बताएंगे FedEx क्या है और आज हम इसका नाम क्यों ले रहे हैं।
तो अनिल जी, FedEx है क्या? तो लॉजिस्टिक्स जिसकी बात आशीष कर रहे हैं उसमें ही FedEx भी काम करता है। और जैसे कि आशीष ने कहा कि हम बहुत जल्द जो दुनिया भर की कंपनियां हैं उनको टक्कर देंगे, तो बेसिकली FedEx ने जो अपना क्वार्टरली नंबर्स दिए हैं और जिस तरह से गाइडेंस दिया है, लगता तो यही है कि बहुत जल्द हम इनको टक्कर देंगे, इतनी बुरी हालत इनकी हो चुकी है। दरअसल FedEx ने अपने जो तिमाही के प्रिलिमिनरी नतीजे हैं उनको यहाँ पे घोषित किया और वहां पे अच्छी खासी गिरावट देखने मिली है। साल दर साल अगर आप ई पी एस देखेंगे तो चार पॉइंट तीन सात डॉलर से घट के सीधे तीन पॉइंट चार चार डॉलर के आसपास आया, यानी कि भारी भरकम करीब एक डॉलर के आसपास की गिरावट यहाँ देखी गई, जबकि माना जा रहा था कि ये बढ़ के पाँच पॉइंट एक चार डॉलर के आसपास आएगा। FedEx का कहना है कि दुनिया भर में जिस तरह से you know problems चल रही है उसके कारण कहीं ना कहीं कंपनी के नतीजे कमजोर रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, इन्होंने अपना आगे का गाइडेंस यानी कि अगले क्वार्टर का गाइडेंस भी घटा दिया है और पूरे ईयर का गाइडेंस जो है उसको तो हटा ही दिया है, घटाने का तो छोड़िए उसको तो पूरी तरह से हटा दिया है। बेसिकली इनका कहना है कि जिस तरह से लगातार बहुत जल्द चीजें बदल रही है तो कहीं ना कहीं गाइडेंस देना जो है इनका इनको सही नहीं लगा और इसके लिए इन्होंने बदला अपना गाइडेंस और हटाया अपना गाइडेंस। खासकर यू एस, एशिया और यूरोप में जिस तरह से प्रॉब्लम्स है सर्विसेज को लेके, उसके चलते इनकी हालत जो है वो लगातार खराब होते जा रही है। और सिर्फ यही नहीं, इसके चलते काफी सारे कदम और उठा रहे हैं जिसके लिए इनको कॉस्ट कटिंग करनी पड़ेगी। जैसे कि कंपनी अपने जो ग्राउंड ऑपरेशन है काफी जगह उनको संडे को बंद रखेगी कहा है इन्होंने। करीब नब्बे जगह ऐसी है जहां पे ये अपने ऑफिसर जो है उनको बंद कर रहे हैं। जो फ्लाइट की फ्रीक्वेंसी थी इनकी उसको वो कम कर रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, जो नई भर्ती ये करने वाले थे उसमें भी अब ये धीमापन लाने वाले हैं। तो नतीजे जो है वो कमजोर है, आगे का गाइडेंस जो है वो काफी ज्यादा कमजोर है और उसके चलते कॉस्ट कटिंग इस कंपनी को करने की पड़ रही है। तो कहीं ना कहीं ग्लोबली अगर आप देखेंगे तो लॉजिस्टिक्स की जो हालत है वो काफी कमजोर है।